आप देख रहे हैं पुलिस की आवाज म्यूज क्राइम का खुलासा 25 लाग की शराब जब्त कर तसकरों को भेजा जेल पुलिस को चकमा दे ले जा रहे थे अवेद शराब रविवार को थाना कोसी कला पुलिस की कोटवन चौकी पुलिस ने 25 लाख रुपए की अवेद शराब को जब्त कर दो शराब तसकरों को जेल भेजाए पुलिस के मताबिक हाली में अलीगर छेत्र में नशीली शराब का सेवन करने से कई लोगों की मौत होने से पुलिस विवाग में हरकंप मचा हुआ है जिसके चलते जनपद मत्रा की पुलिस ने भी शराब तसकरों के खिलाप तेजी से अभियान चला दिया है उसी दोरान रविवार को कोट वन चौकी पुलिस ने शराब तसकरी की रोकताम को लेकर अभियान चलाया जिसने पुलिस ने चेकिंग के दोरान संदिग्द परिस्तियों में एक ट्रक को रोक दिया इस ट्रक को रोक लिया और ट्रक में खाली गत्तों के काटूं रखे हुए थे जिसके पीछे अवयद शराब भरी हुई थी तभी पुलिस ने ट्रक में बैटे दो तसकरों को पकड़ लिया जिनसे पुश्टाष में पता चला कि ट्रक में 490 पेटी अंग्रेजी हर्याना मारका की शराब भरी हुई थी जिने तसकरी के लिए ले जा रहे थे पकड़े गए ट्रक चालक ध्यान सींग, पुत्र, प्यारी लाल निवासी, बहेडी, जिला, सोलन, हिमाचल प्रदेश, एवं कपिल, पुत्र, संतनाम निवासी, राम शहर थे जो की आर्थिक लाप के चलते शराब की तसकरी करने शराब ले जा रहे थे इस पर कारवाई करते हुए पुलिस ने शराब से भरे ट्रक छ जब्त कर शराब तसकरों के खिलाब, संबंदित कारवाई करते हुए जेल भेज दिया है। इस बारे में जानकारी देते हुए पकड़े का शराब तसकर एवं अपर पुलिस अधिक्षक शीशिचंद ने जानकारी दी निवासी शालोन हिमाशर प्रदेश हैं इन अधिक्तों को ग्रफतार का लिया गया है इनके अन्य शाच्यू इतलास की जा रही है और इनका साथ लिया गया है सीक्रेहिं के खिलाब भी अवैद्प्रत्य में सामिज होने के परपेक्ष में फठोविती कावेश शुचित की जा इसकी वास्तों क्यूमत ने की जाएंगे